नमस्ते, कैसे हो? Orbis School की तरफ से हिंदी की क्लास में आपका फिर से स्वागत है। आज हम व्यंजन म सीखने वाले हैं। कौन सा व्यंजन सीखने वाले हैं? व्यंजन म। हमने प वर्ग सीखा, प वर्ग के चारों व्यंजन सीखे, प, फ, ब, भ और आज हम सीखेंगे व्यंजन म। व्यंजन म प वर्ग का आखिरी व्यंजन है, पांचवा व्यंजन। प, फ, ब, भ, म। म से माँ। माँ मतलब मम्मी। घर पर रखती सबका ख्याल और करती हमको प्यार। और माँ हमारी पहली टीचर होती है। म से मटर। मटर को हम अंग्रेजी में पीस भी कहते हैं। उसके अंदर हरे हरे दाने होते हैं। और म से होता है मोर। मोर मतलब पीकॉक। वो हमारा राष्ट्रीय पक्षी है। राष्ट्रीय पक्षी में मतलब नेशनल बर्ड। पीकॉक हमारा नेशनल बर्ड है। म से मटका, जो माटी का बना हुआ होता है, मिट्टी का बना हुआ बर्तन है, उसमें हम पानी भरते हैं, फिर पानी ठंडा ठंडा हो जाता है और मटके का पानी बहुत अच्छा होता है। म से मक्खन। मक्खन मतलब बटर, जो हम रोटी पे, पराठे पे और डबल रोटी पे लगा के खाते हैं। म से मगर। मगर मतलब क्रोकोडाइल, वो पानी में रहता है। उसको दो चमकीली आंखें होती है और जब भी वो सोता है एक आंख बंद करके और एक आंख खुली रख के भी सो सकता है। और होती है म से माला, मोतियों की माला जो गले में पहनते हैं। म से माला, म से मगर। और होता है म से मोटू राम। जब भी हम एक्सरसाइज नहीं करते हैं तो हमारा वेट बढ़ जाता है, वजन बढ़ जाता है, हम मोटे हो जाते हैं। तो मोटू राम, मोटा मोटा आदमी, हमको मोटा नहीं होना चाहिए, उसके लिए अच्छे से एक्सरसाइज करनी चाहिए। म से मछली। मछली रंग बिरंगी होती है और वो पानी में रहती है, पानी से बाहर निकालो तो वो मर जाती है। और होता है म से मेज। मेज मतलब टेबल, अंग्रेजी में हम उसे टेबल बोलते हैं। टेबल पे हम पढ़ाई कर सकते हैं, मेज पे बैठ के हम खाना भी खा सकते हैं। म से मेज। अब हम म की कहानी सुनेंगे।
एक दिन मानवी और उसकी मित्र मिहिरा स्कूल बस में बैठकर अपनी मैडम मीनाक्षी के साथ चिड़ियाघर गई। मीनाक्षी मैडम ने चिड़ियाघर में बहुत सारे पशु और पक्षियों से मिलवाया। उन्होंने म से मगरमच्छ दिखाया। उन्होंने म से मछली और म से मेढक भी दिखाए। मेंढक यहाँ से वहाँ जंप कर रहे थे। मीनाक्षी मैडम बाद में मानवी और मिहिरा को लेके बागीचे में गई। वहाँ एक मेज पड़ा था। मीनाक्षी मैडम ने मिहिरा और मानवी को टिफ़िन खाने के लिए बोला। तीनों ने अपने टिफ़िन मेज पे रखे और खाने लगे। पराठे पे मक्खन लगाया हुआ था। खाने के बाद में मीनाक्षी मैडम ने मानवी और मिहिरा को मोर दिखाया और मोर हमारा राष्ट्रीय पक्षी है वो बताया। उसके बाद में थोड़ा आगे जाके उन्होंने मसे मकड़ी और मसे मक्खी देखी। बाद में मीनाक्षी मैडम, मानवी और मिहिरा स्कूल बस में बैठ के चले गए। घर पे माँ ने टेलीविज़न पे व्यंजन म का पुनरावर्तन करवाया। म से मोर दिखाया, म से मंदिर दिखाया, म से मस्जिद और म से मकान भी दिखाया, म से मजदूर दिखाया, म से माचिस दिखाई, म से महिला और म से माला भी दिखाई, म से मोटा भी दिखाया और उसके बाद में म से मूली भी दिखाई। मुझे आशा है बच्चों आपको व्यंजन म अच्छे से समझ में आया होगा। अब हम व्यंजन म लिखते कैसे हैं वो सीखेंगे। व्यंजन म लिखने के लिए जैसे कि आपको मालूम है, हमें हमारी माई स्किल बुक चाहिए। Page number seven three seventy three पे हम व्यंजन म लिखने की प्रैक्टिस करेंगे। जैसे कि आपको मालूम है, हम लेफ़्ट साइड कॉर्नर में आज का डेट लिखेंगे, eight dot nine dot twenty. उसके बाद में हम व्यंजन म लिखने की प्रैक्टिस करेंगे। व्यंजन म लिखने के लिए पहला जो स्टेप है वो है स्टैंडिंग लाइन। पहले हमको पहली रेखा और दूसरी रेखा के बीच में स्टैंडिंग लाइन बनानी है। पहली और दूसरी लाइन के बीच में स्टैंडिंग लाइन सीधी रेखा बना के थोड़ा सा नीचे जाके अंदर की तरफ से एक सर्कल बनाते हुए दूसरी लाइन को टच करके दूसरी लाइन पे एक स्लीपिंग लाइन बनानी है। वापस एक बार लिखेंगे, पहली लाइन से दूसरी लाइन के बीच में सीधी लाइन, फिर वो सीधी लाइन को थोड़ा नीचे और खींचते हुए अंदर की तरफ से गोला बनाते हुए दूसरी लाइन पे स्लीपिंग लाइन और पहली और तीसरी लाइन के बीच में सीधी लाइन। ये हो गया आपका म से मगर। वापस एक बार लिखेंगे, पहली और दूसरी लाइन के बीच में सीधी लाइन, फिर थोड़ा सा नीचे जाके पीछे की तरफ से सर्कल बनाते हुए दूसरी लाइन पे स्लीपिंग लाइन, फिर पहली और तीसरी लाइन के बीच में सीधी लाइन और पहली लाइन पे स्लीपिंग लाइन। ये हो गया आपका म से मगर। ये पूरा ट्रेसिंग प्रैक्टिस होने के बाद में आप अपने आप लिखोगे। पहली और दूसरी लाइन के बीच में सीधा लाइन, फिर वो लाइन को थोड़ा सा नीचे लेके जाके अंदर की तरफ से गोला बनाते हुए दूसरी लाइन पे स्लीपिंग लाइन और पहली और तीसरी लाइन के बीच में सीधी लाइन और पहली लाइन पे स्लीपिंग लाइन बनाना ना भूले। ये हो गया आपका म। म से मगर, म से मटका। अब हमने प वर्ग के पांचों व्यंजन सीखे हैं। हमने प सीखा, फ, ब, भ और म भी सीख लिया। अभी ये पांचों व्यंजन साथ में लिखने की प्रैक्टिस हम page number seven five seventy five पे करेंगे और लेफ्ट साइड कॉर्नर में आज का डेट लिखेंगे, फिर पांचों व्यंजन साथ में लिखेंगे, मतलब प वर्ग साथ में लिखेंगे। पहले प, फ, ब, भ, म, फिर वापस प, फ, ब, भ, म, वापस प, फ, ब, भ, म। ऐसे बोल के लिखने से आपको प वर्ग पूरा लाइन से याद रह जाएगा। मुझे आशा है बच्चों आपको व्यंजन म, उससे शुरू होने वाले शब्द और प वर्ग के पांचों व्यंजन साथ में कैसे लिखना है वो अच्छे से समझ में आया होगा। धन्यवाद।